नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका HDFCBANK analysis में। वीकेंड की पहली वीडियो है ये। उम्मीद है आप लोग वीकेंड पर रेस्ट कर रहे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। तो हमारी कुछ स्टडीज़ रहती हैं जो वीकेंड पे हम करते हैं। रिलायंस, HDFCBANK, अलग से कुछ स्टॉक हो और ज़्यादा उठापटक अगर वर्ल्ड मार्केट में हुई हो तो अपने मार्केट के कुछ लेवल्स अगर चेंज हो रहे हो तो हम उनको डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो शुरुआत कर रहे हैं दोस्तों HDFCBANK की ही वीडियो से, जिसने काफ़ी अच्छा रनअप दिया है, काफ़ी अच्छा क्या कहते हैं आ, मार्केट को चलाया है। बैंक निफ्टी अगर आज 48,500 के आसपास है, it is because of HDFC Bank. Last पाँच दिन की कैंडल आप देख सकते हैं, one two three four five, जुम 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 जुम, ठीक है, लगभग छः से सात परसेंट भागा है, छः से सात परसेंट लास्ट पाँच पूरे वीक में। चलिए आइए आगे अब क्या हो सकता है इसमें वो हम जानने की कोशिश करते हैं। चार्ट आपके सामने है दोस्तों ये, और ऐसा ही कुछ चार्ट मैंने आपके साथ लास्ट वीकेंड पे डिस्कस किया था, ये रहा। ठीक है, एक अप्रैल से लेके पाँच अप्रैल के बीच में ये वीडियो पड़ी हुई है। मैं HDFCBANK को कैसे देख रहा हूँ, ये पंद्रह सौ इस डॉटेड लाइन, ये जो आपके सामने यहाँ पे ये जो डॉटेड लाइन दिख रही है, यहाँ तक मैं HDFCBANK को आता हुआ देख रहा हूँ। ठीक है, पंद्रह सौ। और आपको सेम चीज़ मैंने टेलीग्राम पे भी अपडेट कर दी थी जब ये डॉटेड लाइन के पास पहुंच गया था, क्योंकि भाई दिन बाकी हैं, हमें कुछ भी आगे देखने को मिल सकता है। वो लेवल क्या था, फिफ्टीन हंड्रेड टू, ठीक है, फिफ्टीन हंड्रेड टू। अगर पंद्रह सौ दो के ऊपर निकलता है तो HDFCBANK को मिस नहीं करना है आपको। ठीक है, तो सेम चीज़ हमने टेलीग्राम पे भी डिस्कस करी। कहा गया, कहा गया, कहा गया, कहा गया, कहा गया, कहा गया, ये रहा। ठीक है, ये तो मैंने यहाँ लिख ही दिया था, operator are getting activities, we में सी पंद्रह सौ बीस, पंद्रह सौ पैंतीस, पंद्रह सौ पचास, तो फिफ्टीन फिफ्टी तक आपको HDFCBANK दिखा दी है। तीन महीने बाद इसमें ऑपरेटर, ये चीज़ें मेरी बताई हुई हैं आपको। ठीक है, अपडेट बीच में जो रहता है। अब आ जाते हैं दोबारा चार्ट पे। रात गई बात गई, आगे क्या कर सकता है। ठीक है, अब इसका ये वाला मैं हटा देता हूँ क्योंकि इसने इसको साइडवेज करके रखा हुआ था। अब देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे चल रहा था, ठीक है, ऐसे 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 ऐसे, इसके ऊपर निकल गया है। क्या ये ब्रेकआउट है? अभी एक रेंज का ब्रेकआउट है ये ऐसे, ठीक है, पर ये यहाँ से सीधा, और अगर ये ये वाला गैप फिल करने जाता है, जा सकता है भाई, पूरे पूरे चांसेस हैं। वही है, अभी जितना फंस के निकलेगा, जितना साइडवेज होके टाइम बिता के, तीन महीने बिताए हैं इसने, छोटी मोटी बात नहीं है। ये रहा उन्नीस जनवरी के आसपास ये यहाँ घुस गया था और अब ये निकला है अप्रैल के फर्स्ट वीक में।
तो इतना बाहर निकला है, इतना तो हम कह सकते हैं कि भैया इतनी आसानी से नीचे आने वाला तो नहीं है, इतना तो मुझे दिख रहा है, ठीक है। हाँ, डिस्कस करूंगा मैं दोस्तों एक एक चीज़, एक एक शब्द मेरा ध्यान से सुनिएगा, अदरवाइज आप कुछ मिस करेंगे। आप सोचिए अगर आपने ये पूरा अच्छे से देखा हो तो मूव कैप्चर किया होगा सबने, मैक्सिमम लोगों ने किया है वैसे, ठीक है। किसी ने बैंक निफ्टी के माध्यम से किया, किसी ने एच डी एफ सी bank की ट्रेड किया, बहुत स्क्रीनशॉट है मेरे पास। अब आ जाते हैं कहाँ पे, हाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ रह गई, सॉरी दोस्तों भाई, इसको देखना पढ़ना लिखना मैंडेटरी है, अनिवार्य है। एजुकेशनल के पर्पज से वीडियो है, कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। अब देखिए ये इसके आसपास ये इसका अब बेस रहेगा, ठीक है, जो मैं लाइनें यहाँ पर डाल रहा हूँ आपके सामने, ये दो लाइनें, ठीक है, इसके नीचे वाली रह गई, हम्म, तो थोड़ा ऊपर ही ले लेते हैं हम, इतना नीचे किस ले जाना। इन एनी केस कुछ भी इसमें थोड़ी बहुत भी साइडवेज करेक्शन आती है तो जो सपोर्ट है अभी अब रहेगा भैया वो 1500 से लेके 1520, इस रेंज में आपको मिस नहीं करना है। इन एनी केस मिलता है तो, क्योंकि ये क्या होगा, एक तरीके से ब्रेकआउट को रिटेस्ट करना होगा, ठीक है। इसके नीचे भी जाए तो भी सेल नहीं करना, मेरी बात सुन लीजिए ध्यान से। एच डी एफ सी bank में सेल का कोई व्यू नहीं है, कोई व्यू नहीं है, ठीक है। इसमें एक रेड कैंडल बन सकती है, वो क्यों बन सकती है ये देखिए जरा, one two three four five six seven, continuous seven days से ग्रीन कैंडल की फॉर्मेशन के साथ ही ऊपर जा रहा है। तो कोई एक रेड कैंडल यहाँ पे बन सकती है, साइडवेज हो सकता है, कुछ यहाँ पे बन सकता है, साइडवेज हो सकता है, पर भाई सेल का बिल्कुल मत सोचिए, ये बुलिश है, चार्ट पैटर्न के हिसाब से बुलिश है, सब कुछ प्रकार से बुलिश है, स्ट्रक्चर बहुत बुलिश है, बढ़िया। इसमें ऑपरेटर आके बैठा है तीन महीने बाद। दुनिया में अगर कुछ नेगेटिव नहीं होता, जैसे कि खबरें आ रही हैं ईरान इजराइल, ठीक है, ऐसा कुछ मैक्रो में कुछ गड़बड़ीज नहीं होती तो मार्केट बुलिश ही रहेगा, ठीक है, बुलिश ही रहेगा। अब अगर ये इस गैप को फिल करने के लिए जा रहा है, अगर ये अब इस गैप को फिल करने के लिए जा रहा है तो भाई टारगेट निकल के आता है ये, ये टारगेट कितना है, 1635 के आसपास, सॉरी यही हो गया ना 1635, ये इसका टारगेट निकल के आता है पोजिशनल। अब ये थोड़ा सा नेगेटिव क्यों हो सकता है? हो सकता है थोड़ा सा साइडवेज टू नेगेटिव, वो इसलिए हो सकता है क्योंकि इसको थोड़ा सा हमें चैनल को, ये वाला जो चैनल है इसको थोड़ा सा ऐसे लेके जाना पड़ेगा।
ये, ठीक है, ये ये है दोस्तों, असल में तो यही है, ठीक है। पर इतना बड़ा चैनल बना के स्टडी आपके साथ शेयर करना वो फिर एक ब्रॉडर व्यू हो जाता है। छोटा व्यू लेना है तो मुझे फिर यही चैनल बनाना पड़ेगा। आप अगर मेरी वीडियोस देखेंगे तो पहले मैंने सिर्फ इसको पकड़ा है, ठीक है, फिर मुझे लगा 1500 के आसपास जा सकता है, तो फिर मैंने, अगर मैं आपको बताऊं तो सब चीज़ें इस चैनल के अंदर ही हो सकती है, बट इतना कंफ्यूजिंग हो जाएगा वो आपके लिए। देखिए चैनल के अंदर भी चैनल होते हैं, ये ये लाइन, ठीक है, ये एक सपोर्ट का काम करेगी, फिर एक नीचे ये लाइन, ये भी एक सपोर्ट का काम करेगी क्योंकि प्राइस इसके ऊपर है। पर ऐसे बताना बहुत डिफिकल्ट है। उससे अच्छा क्या है, मैं चैनल को छोटा कर लूँ, ठीक है, और जैसे जैसे प्राइस ऊपर नीचे होता जाए उसको चैनल को दोबारा से ड्रॉ कर लूँ अपने हिसाब से, ठीक है। अब ये है मोटा मोटा ऊपरी रेंज पे पहुंच गया है, आप देखेंगे तो ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, इसने रेजिस्टेंस भी यहीं पे लिया है, और ये है इसका चैनल का हाफ, ठीक है। जैसे ही इसने इसको क्रॉस किया, भाई दो दिन लगे इसको इतने हिस्से को ट्रेड करने में, ओनली टू डेज। और ये कितना प्राइस है इधर, फिफ्टीन हंड्रेड, और ये कितना प्राइस निकल के आया है इधर, पंद्रह सौ पचपन के आसपास, ठीक है। इसलिए इसमें मैंने शॉर्ट साइड का ट्रेड दिया था आपको इंट्राडे बेसिस, अभी लास्ट फ्राइडे को, ठीक है। तो अब इसमें क्या करना है, देखिए ये हल्का सा रिट्रेस हो सकता है ऐसे, तो इसमें अगर आपको ये इस रेंज में मिले, दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये कहाँ गया, ये रहा। अगर ये आपको यहाँ कहीं मिले, ये एक, एक बार यहाँ आ सकता है, ठीक है, इसके अंदर आ सकता है ये एक बार, अभी प्राइस इसके अंदर आ सकता है और ये थोड़ा सा साइडवेज हो सकता है यहाँ पे। यहाँ पे आपको इसको बाय करना है, बाय क्या करना है, नीचे की तरफ आए तो बाय करना है। अब ये रेंज क्या निकल के आती है, ये आपका निकल के आता है 1520 के आसपास, ठीक है, 1520, यहाँ से एक दो परसेंट अगर ये नीचे की तरफ जाता है तो यह आपका एक बाइंग जोन बनेगा, पर मुझे इसके चांसेस लगते नहीं है, ठीक है। ये यहीं पे कहीं साइडवेज रहेगा, बिल्कुल हिलेगा नहीं। हाँ, अब आ जाता है कि क्या ये ब्रेकआउट देगा और ऐसे जाएगा, तब क्या करना है, इसकी बहुत पॉसिबिलिटी है, ठीक है, इसकी पॉसिबिलिटी है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। हो सकता है मंडे यहाँ पे साइड में बिता दे, हो सकता है ट्यूसडे यहाँ साइड में बिता दे, हो सकता है भाई वेडनेसडे यहाँ ऐसे साइड में बिता दे, थर्सडे को निकल जाए ऐसे, या वेडनेसडे को निकल जाए ऐसे, है ना। तो एक तो मैंने आपके साथ डिस्कशन कर दिया सिनेरियो जो कि मुझे अनलाइकली लगता है जब तक कुछ मैक्रोज में ऐसा ना हो कि हम इसको 1520 के आसपास देख लें, ठीक है। अगर आपको 1520 के आसपास मिलता है तो आप 1500 का एसएल लेके बाई कर सकते हैं फॉर दिस वेव, ये वेव फॉर्मेशन के लिए आप इसको बाय कर सकते हैं। अगर ये जो मैंने पहला सिनेरियो नंबर वन डिस्कस किया है ये हल्की सी करेक्शन देता है तो नाउ सेकंड, सेकंड सिनेरियो ऐसा नहीं हमको मिलता, ठीक है, थोड़ा सा साइडवेज रहता है, अवॉइड कीजिए, अवॉइड कीजिए, अवॉइड कीजिए। आपको कब बाय करना है, आपको कब बाय करना है, आपको इस लेवल के ऊपर बाय करना है। ये निकलेगा दोस्तों 1562, ठीक है, कुछ भी हो जाए चाहे, आप इसको 1560 के ऊपर ही बाय करेंगे। 1562, 1560 नहीं, 1562 नोट कर लीजिए, 1562, ठीक है, इस लेवल के ऊपर ही इसको उठाना है। एट अप्रैल से लेके sixteen, sorry twelfth of April के बीच ये लेवल अगर क्रॉस होता है बाय, एसएल क्या रहेगा, ये 1549, ये जो क्लोजिंग हुई है, ये जो सीएमपी है इसका, ये आपका एसएल रहेगा। इसको बाय कीजिए पोजिशनल बेसिस, टारगेट 1562 के ऊपर आप बाय करते हैं तो सॉरी 1572, 1580, 1592, और ये जो टॉप है ना ये छूने के लिए तो डेफिनेटली जाएगा। इस, ये है कितना, ये 1595, 1595। एक बार को यहाँ पे एग्जिट ले लीजिएगा, क्योंकि ये जो गैप है ये ये भरने तभी जाएगा जब ये कोई क्लोजिंग 1595 के ऊपर क्लोज करेगा। एक डेली हमको क्लोजिंग चाहिए, वही एक निशानी होती है कि गैप फिल करने जा रहा है। अगर उसी दिन गैप फिल करने जा रहा है, मतलब जिस दिन कैंडल बन रही है, तो भाई 1600 क्रॉस होने दीजिए, तब घुस जाइएगा। कुल मिला के कहने का मतलब ये है, जो वीडियो मैंने आपके बनाई है, जो एनालिसिस आपके साथ शेयर किया है, इसको अगर मैं समराइज करूं, हमें बाई साइड का ट्रेड ही देखना है। इसके अंदर, एच डी एफ सी बैंक के अंदर। ये point number one. Point number two, ठीक है, बड़ा अच्छा बुलिश होके 6-7 कैंडल इसने ग्रीन बनाई हुई है। रेड अगर कैंडल बनाता है तो रिट्रेसमेंट में हमको बाय करना है, साइडवेज में हमको बाय नहीं। रिट्रेसमेंट लेता है, अगर ये 1520 के आसपास दिखता है तो हमको 1500 का एसएल लगा के इसको बाय करना है, ठीक है। तीसरा पॉइंट, नहीं भाई इतना रिट्रेसमेंट नहीं देता, ये थोड़ा सा साइडवेज रहता है, तो वेट कीजिए जब ये 1562 को क्रॉस करे। कोई मैं 5 मिनट की कैंडल क्लोज बेसिस ऐसा कुछ नहीं बोल रहा हूं भाई, इससे कंफ्यूज मत हो जाइएगा। 1562 को क्रॉस करे तो आप 1548 का एसएल लगा लीजिए, इससे एक पॉइंट नीचे ये आपका एसएल होगा, आप बाय कीजिए, ठीक है। 1595 तक के टारगेट है इस केस में, 1595 तक के टारगेट है। इसके आसपास आप बाय करते हैं तो दोबारा से 1550 से लेके 1560 तक के टारगेट है इस केस में, अगर ये करेक्शन लेता है हल्की सी। तो ये है दोस्तों H D F C bank next week के लिए, ठीक है। इससे कुछ अलग होता है, इससे कुछ अलग सिनेरियो डेवलप होते हैं, मतलब कि बिल्कुल ही धराशायी ऐसे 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 करके, तो भाई वो मैं टेलीग्राम पे आपके साथ डिस्कस कर लूँगा, वो मैं टेलीग्राम पे ही आपको बता पाऊंगा, क्योंकि अभी तो चार्ट में ऐसा कुछ दिख नहीं रहा। कुछ न्यूज़ ऐसी आ जाती है, कुछ चार्ट पैटर्न पे कहीं से कोई बेयरिश सिग्नल नहीं है एच डी एफ सी बैंक में, सिंपल, ठीक है। हालांकि मार्केट है, कुछ भी हो सकता है, तो वो लाइव मार्केट में टेलीग्राम पे आपके साथ मैं डिस्कस कर लूंगा। वीडियो कैसी लगी बताइएगा दोस्तों, अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगला नंबर है रिलायंस के एनालिसिस का, उसको भी हम इसके बाद शुरू करते हैं। Thank you very much.